अब तक हमने देखा बेताल राजा भोज को विक्रमादित्य के परोपकार की कथा सुनाता है वो बताता है कि जब विक्रमादित्य को पता चला कि निर्दोश नाम देव नामक युव की कल मृत्यू हो जाएगी जिसे मृत्यू दंड का आदेश राजा रुद्र प्रताप देंगे तो उन्होंने निर्ने लिया कि वो काल को रोकेंगे विक्रम काल को योग बंधन से बान देते हैं बेताल जब कहानी सुनाते हुए राजा भोज को भटकानी की कोशिश करता है तो ब्रह्मा जी उसका कद छोटा कर देते हैं और फिर डर से बेताल आगे की कहानी कहता है विक्रमा दित्य के पूछने पर नाम देव उन्हें बताता है कि जब वो महरानी रागेश्वरी को नाग मंदिर ले जाता था तभी तक्षक नाग वहाँ प्रती दिन आने लगा और एक दिन उसने तक्षक को द्वार पर रोक लिया तक्षक ने उसे चेताम नी दी कि उसे रोपने के साहस का दंड वो उसे अवश्य देगा ये सुनकर विक्रमा दित्य बुले कि वो सब समझ गए अब देखते हैं आगे कि इतना चोटा कर दिया के श्रीमान में बेताल मैंने मां लिया कि आपने किसी भी रूप को धर ने के शक्ति है नतुक रिपा करके मझे आगे की कहानी सुन आग हुआ मैं जानने के लिलिए उत्सु ए तोड़ी देर बाद मेरा मन हो जाएगा तिर मैं आपको कहानी सुनाओगा तब तक अगर आप चाहें तो जल और अल ग्रहन कर लीजिए ठेकिन श्रीवान बेताहल में भूका और प्यासा नहीं है पर मैं कथा सुनना चाहता है दें के में बेमन से सुना तो गूआ अथिक बूल है तो इसलिए पाद पर सुनाता हूं न चाहिए अच्छे बाद, बेताल, तुम पुना अपने पत से भटक रहे हो, नहीं, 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 ब्रम्देव, यह तो मैंने जान भूच कर एची कहा नहीं सुनाई, मुझे पता था यह सुनकर आप जरूर प्रकट होंगे, क्रिप्या मुझे इस से मुख्त कर दीचे, छीक है किन्तु स्मान रहे, यदि तुम पुना अपने पत से भटके, तो तुमें कठोर दंड मिलेगा, यह, मैं नहीं भटकोगा, यह, राजा भोट, श्रीमान बेताल, आपको आपके वास्तविक रूप में देखतर मजे अत्यन्त प्रसंता हो रहे हैं, धन्यवाद राजन, आए राजन, मैं अब आपको आगे की कथा सुनाता हूँ, अबश्य, राजन, तक्षक बड़ा ही मायावी नाग था, उसने राजा परिक्षित को भी फूलों के हार में चिपकर डसा था, उसके बाद वो मन ही मन हसा था, और तो और कल्यूक के आने का का कारण भी वही बना, तब तो ये कार बहुत चुनाती पूल रहा हूँ, हाँ, और चुनाती का दूसरा नाम थे, मेरे मित्र विक्रमादित्य, ये नागते हैं, हम संसार वास्यों के लिए आप हमेशा से भगवान रहे, हमारे पूझने, परन तो आज, अक्षक के कारण सद्यों से हो रही आपकी भक्ति और आस्था, उटने के कगार पर, ऐसा क्या किया उसने समराट, कौन सा कुकर्म किया, कौन सा अधर्ण, उसने पित्वी लोग से महारानी रागेश्वरी का पूझा स्थल से अभरण किया है, अपने इस गिरों ने कुकर्म से आपके देवत बहुद नाग कुल को कलंग कित किया है उसने, आपके भक्तों के रिदे में, कटूता और सत्रूता का विश भर दिया, इसलिए हे नाग दे, हमारी आप से विनती है, उसके लोग जाने का मार्क बताए हमें, आपके बताइ SMITH विए नागलोक विए नागलोक विए नागलोक हुआ था प्राइब बीजय करते हैं प्रिट्वी लोग से यहां नाग लोग में क्या कर रहे हो? प्रिट्वी लोग के वासियों का उनसे मिलना बुरा सपना है क्योंकि मनुष्य हमारा दुष्मन है अपने जीवन का कोई मौह नहीं पर उनके दूष्मन के जीवन से हवश्य मौह है अब आप मार उच्छड़ों जाने को हमें असंभाओ मित्रों इसे समझाना व्यर्थ है मार दो इसे हमेग उच्छड़ों आप उच्छड़ों याव एँ कर दो झाल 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 सम्राट विक्रमा देत्या हम एक्षमा करें सम्राट विक्रमा देत्या हम जान गए हैं कि हमारा विश्वरत तोड़ने वाला कौन है नागराज का प्रणाम स्विकार करें सम्राट और नागलोग में आने का उद्देश बताईए रक्षक राज से मिलना हमारा उद्देश है तो प्याप हमारी सहाइधा करें अवश्य सम्राट अवश्य आप मेरे साथ प्रस्थान कीजिए तो बोलिये राजन एक तरफ थे मेरे मित्र सम्राट विक्रमादित के निस्वार्थी जो एक अंजान वनुश्य के प्राणों की रक्षा के लिए नागलोग तक चले गए और एक आप हैं व्वार्थी जो मेरे मित्र के सिंगासन को प्राप करने की लालच में यहां चले आ श्रही कि अपने बेता। नै हूँ लाली ज़ि अपनी प्रजा के बारे में इस दोचना लालाचिया। तो मैं हूँ लाली यदी अपनी प्रजा को चक्रवर्टि स्मुराथ दिक्रमधित्य की प्रजा के समान न्याय थे सुख शान्ती और आर्थिक सम्रिदी देना लालच तो मैं हूलाच राजन पहले तो आप जरने का पानी पीके ठंडे हो जाईए और दूसरी बात आप मुझे अपनी लच्छेदार बातों से फुसला नहीं सकते मैं आपको कभी इस सिंगासन पर बैठने नहीं दूँगा फिलाल आप आगे की कथा सुनिये आज के इस शुब दिन बधाईयां गूजेंगी इस नाग लोक में क्योंकि तक्षक अपने परम शत्र मनुश्य की सबसे बड़ी कमजोरी उसकी एक और पती वरता इस्त्री के सतित्व का आज हरन करेगा उससे विवाह करेगा एक और जहां मेरे इस कारे से मेरा प्रतिशोद एक कदम आगे बढ़ेगा वहीं दूसरी ओर मेरा बल और बलवान होगा तक्षक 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 के विवाह के शुबाउसर पर आपका स्वागत है स्वागत सत्कार तो बाद में होता रहेगा तक्षक पहले समराट विक्रमादित्य के मन में बैठे संशय को दूर करो कैसा संशय तक्षक क्या यह सत्य नहीं कि तुमने महारानी रागेश्वरी का अपरन किया और उन्हें बंदी बनाया बंदी? अपरन? नहीं नहीं मैंने किसी का अपरन नहीं किया है और ना ही किसी को बंदी बनाया है और ना ही किसी पर बल प्रयोक किया है पूठा आरोप लगा रहे हैं लेदी आरोप है तक्षक तो सत्य क्या है बताइए हमें हाँ तक्षक अपने पक्ष को रखकर सत्य को सिध्ध करो नागराज सत्य यह है कि मनुष्य जाती हमारी शत्रू है सदाई हमारा अहित चाहती है अहित करती है और आज ये हमारे विवाह के पावन आउसर पर हमारा अहित करने आया है नागराज मनुष्य जाती हमारे लिए बाधा थी विग्न है और विवधान रहेगी अक्षक आरोप का उत्तर प्रत्यारोप नहीं होता यदि तुम सत्य कह रहे हो तो सिद्ध करो आप कहते हैं तो मैं अभी सिद्ध कर देता हूँ देवी रागेश्वरी को उपस सिद्ध किया जाए सम्राठ भाग्य मनाओ कि तुम नागराज के साथ हो अन्यथा सारा संसार जानता है कि मह कौन हो आपने बुलाया स्वामी हाँ देवी आईए देखिए हमें देने के लिए कुछ विशेश भेंट लेकर प्रत्वी के परोपकारी सम्राठ विक्रमा देत्ते आये हैं कैसी भेंट हमारे विवा की भेंट हाँ और वो भेंट है आरोप की इनका कहना है कि हमने आपका अपरण किया है और आप से आपकी इच्छा के विरुद विवा कर रहे हैं नहीं सम्राठ ये गलत है हम स्वैम की इच्छा से इनसे विवा कर रहे है महारानी राविश्वरी ये अब क्या कह रही है अब विवाहित है महाराज जूदल पुताप की पत्री है होंगे कभी परन्तु अभी हम केवल इनसे प्रेम करते हैं हम नहीं विश्वास करते हैं आप जो कह रही उसमें आप जो कुछ भी कह रही वो तो इस तक्षक के भई से कह रही है प्रेम में भय कहा समराट प्रेम तो निर्भय है निर्भेक है नहीं मान सकते हैं यह सत्य नहीं है देव बस समराट बस अब आगे एक शब्द नहीं आपने जो प्रसंग छेडा था उस प्रसंग का सुख़दांत हो गया है सुन लिया आपने जो सुनना था आपके आरोपों का उत्तर आपको मिल गया है अब आपकी भला इसी में कि आप चुपचाप यहां से चले जाईए शुब कारी में विघ्र उपस्थित करने की कोशिश ना करें जाहिए यहां से आईए देवी बैठिए यहां और समराट विक्रमादेत्य हमारे हिर्दय की विशालता को देखिए आपने हम पर आरोप लगाए पर हम आपको आमंत्रन दे रहे हैं अपने विवाह में साक्षी होने का विवाह संपन होने पर ही चाहिएगा पुरोहिट जी शुरू कीजिए महारानी रागेश्वरी की बातों ने तो हमें दूविधा में डाल दिया है उनकी बातों से तो हमारा आउतेश हमारा संकल्प हमारा वच्चन सम बिकार हो जाये तो इस पल से हम लोगों का सामना करें कहां गये समराट विक्रमा देत्य और अब तक लोटे क्यो नहीं कहीं? कहीं उन्होंने आमें धोका तो नहीं दे दिया महारानी रागेश्वरी जाहे कुछ भी कहें परन्तु हमारी आत्मा यह कहती है कि असलिए अपरादी तक्षक ही है और नामदेव की जीवन को बचाने के लिए हमें किसी भी किमत पर तक्षक और पृत्वी लोग ले जाना होगा पृत्र अब छोड़ दे समराट के आने के आंस और चल इससे पहले कि रूद्र परताप के सैने फिर से तुझे पकड़ने आ जाए हम लोग कही और चले जाते हैं पृत्र पृत्र परमपिता परमाप्ता हम दो भारी धर्म संकत में फस गए एक तरफ काल देव बंदे हुए और दुसी तरफ महारानी रागेश्वरी तक्षक के छल की शिकार हुई नर्थ ना हो जाए इसलिए तब तक काल देव को मुक्त नहीं कर सकते जब तक इस समस्या का हल ना मुझे विक्रमादित्या फुक्त कर मुझे अन्य धदू नहीं जानता जिस परोबगार को तू अपने तक में फुक्त तक्षक के विवा को रोकनी के लिए हमें शिग्रही को युपाई फोजना होगा अलियथा हुन दूद का दूद और पानी का पानी अलग लही कर पाएंगे क्या हुआ राजन है ना ये भवर जा बताईये बताईये क्या हुआ होगा आगे श्रीमान बेताल ना तो सत्यत्व भंग हुआ होगा तरना परोपकार की पराजय हुई होगा क्योंकि अगर एक सत्य है तो तूसरा था और दोनों अटल है कर दीना आपने फिर से वही घिजी पिटी किताबी बाते शुरू राजन थोड़ा तो दिमाग लगाईए समझे बात को अरे महारानी तो तक्षक के बस में थी फिर ऐसा कैसे हो सकता है कि उनका सत्यत्मत भंग ना संको